नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। Same Sex marriage यानी समलैंगिक विवाह के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने निराश किया है। निराश किया है LGBTQ समूह को, देश के प्रगतिशील समूह को और उन तमाम लोगों को जिन्हें लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट इसमें सरकार के दबाव को धता बताकर एक कदम कम से कम आगे बढ़ेगा। सुप्रीम कोर्ट बातें बहुत अच्छी अच्छी करता है, यानी ऑब्जर्वेशंस उसके बहुत शार्प होते हैं, लेकिन जहाँ अहम फैसले लेने होते हैं उसमें ऐसा दिखाई देता है, ऐसा दिखाई दे रहा है कि वह सरकार को बड़े पैमाने पर नाराज करने से बच रहा है, चाहे मामला same sex marriage का हो या फिर अयोध्या का हो, नोटबंदी का हो या फिर कोरोना से लेकर राफेल तक, ये तमाम फैसले सुप्रीम कोर्ट की निष्पक्षता पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहे हैं। फिलहाल same sex marriage पर जिस तरह से तीन बनाम दो का यह फैसला सामने आया है और उसने इस समूह की मांग को एक बड़ा शून्य दिया है, सिर्फ कुछ अच्छी बातें कही हैं, उससे निराशा जाहिर है होनी ही थी। दोस्तों, यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि इस अहम फैसले पर जो same sex marriage का पूरा का पूरा मुद्दा था, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई 11 मई को ही पूरी कर ली थी। 18 अप्रैल से लेकर 11 मई तक दोनों पक्षों को सुप्रीम कोर्ट सुन चुका था। पाँच जजों की बेंच, जिसमें डीवाई चंद्रचूड़ यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया शामिल, justice Sanjay Kishan Kaul, S Ravindra Kaul, S Ravindra Bhat, Hima Kohli और पीएस नरसिम्हा, ये सारे के सारे लोग सुप्रीम कोर्ट में लंबी बहस के बाद इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि इनकी मांग यानी LGBTQ समूह की मांग को उस पर कोई भी न्यायिक फैसला वे नहीं दे सकते। सारा का सारा दारोमदार उन्होंने वापस सरकार के पास पेश कर दिया। सरकार ने यहाँ पर जो अपनी अपील की थी, जो अपना तर्क पेश किया था कि वह एक कमेटी बनाएगी और वह कमेटी तय करेगी कि LGBTQ की यह जो मांग है इसके बारे में क्या रुख अख्तियार करना चाहिए। और आप देखिए जो लंबी तकरीर पेश की गई सुप्रीम कोर्ट के भीतर, और जिस तरह से जब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अपना पक्ष सुनाना शुरू किया, तब बहुत से हिस्से में ऐसा लगा कि कम से कम एडॉप्शन यानी संतान को गोद लेने का अधिकार यह सुप्रीम कोर्ट उन्हें मुहैया कराएगा। लेकिन अंततः जो निष्कर्ष सामने आया, तीन दो का यह फैसला है और उसमें बहुमत ने यह फैसला किया कि किसी भी तरह का कोई भी अधिकार, ठोस अधिकार इनको नहीं मिल सकता। यानी बातें, बहुत अच्छी बातें की गई इस समाज के बारे में, LGBTQ समाज के बारे में तमाम तरह की संवेदनाएं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने पेश की। यह भी कहा कि यह कोई अर्बन फिनोमिना यानी कि शहरी फिनोमिना नहीं है, यह हर व्यक्ति का अधिकार है कि वह तय करे कि उसकी सेक्सुअलिटी क्या है। लेकिन मिलॉर्ड यह भूल गए कि इस बाबत दिल्ली हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट पहले ही फैसला दे चुका है। पहले ही जिस तरह की रिग्रेसिव धाराएं थीं उनको खारिज किया जा चुका था। अब जरूरत थी एक कदम आगे बढ़ाने की, जिसकी मांग यह समाज लंबे समय से कर रहा था। यह समाज, इसमें 21 पिटीशंस थीं। 21 पिटीशंस में तमाम लोगों ने मांग की थी कि जिस तरह से एक क्रिमिनलाइजेशन की दीवार गिराई गई, उसी तरह से इस तरह के दंपतियों को, कपल्स को साथ रहने की अनुमति हो, बच्चा गोद लेने का अधिकार हो, और अंततः हासिल शून्य हुआ। बड़ा जीरो दिया सुप्रीम कोर्ट ने LGBTQ की इस मांग को। आइए देखिए स्क्रीन पर इस जजमेंट का मतलब क्या हुआ। मेजॉरिटी ओपिनियन तीन बनस्पत दो का यह फैसला है। इसमें बहुत साफ शब्दों में पांचों जजों ने कहा कि LGBTQ को शादी करने का अधिकार नहीं है। जो मेजॉरिटी ओपिनियन है वह यह है, no right to civil union, it can only be through laws, यानी साथ रहने का अधिकार, शादी करने का अधिकार नहीं है। अगर ऐसा चाहिए तो उसके लिए कानून की जरूरत होगी। बच्चा गोद लेने का अधिकार नहीं, यह मेजॉरिटी का मानना है। और साथ ही साथ यह कहा, have the right to choose their own partner. और साथ ही साथ यह भी है मेजॉरिटी ओपिनियन कि transgender person have right to marry. और जो माइनॉरिटी ओपिनियन है जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का भी ओपिनियन शामिल है, नो राइट टू मैरिज यानी शादी का अधिकार नहीं, have right to civil union यानी संग रहने, साथ साथ रहने का एक अधिकार है।
have right to adopt children, ये बहुत अहम माइनॉरिटी ओपिनियन है कि आप बच्चा ले सकते हैं, गोद ले सकते हैं, और इसे लेकर जस्टिस चंद्रचूड़ ने बहुत लंबा एक्सप्लेनेशन भी दिया और इसके बारे में बताया भी कि सामान्य दंपति ही सिर्फ बच्चे की अच्छी परवरिश नहीं कर सकते हैं, LGBTQ समूह के लोग भी दुनिया भर में बच्चों की परवरिश करते रहे हैं और ऐसे अनगिनत उदाहरण हैं। Transgender persons have right to marry, यानी दो चीजों पर माइनॉरिटी और मेजॉरिटी एक साथ खड़े हुए इस फैसले में दिखाई देते हैं, वह है ट्रांसजेंडर पर्सन के संदर्भ में। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी दिक्कत है इस पूरे फैसले में, जिसकी आशंका हमें बिल्कुल शुरू से थी कि जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में बहुत अहम मुद्दों पे जब बहस चलती है तब बातें तो बहुत अच्छी-अच्छी तमाम जस्टिस करते हैं, खासतौर से जस्टिस चंद्रचूड़ जब अपना ओपिनियन ऑब्जर्वेशन रखते हैं तब बिल्कुल राइट्स पर्सपेक्टिव को रखते हैं, लेकिन फैसला लेने की घड़ी में जो अहम चीज है उसमें सरकारी पक्ष को नाराज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट तैयार नहीं दिखाई देता। और यही एक बहुत बड़ी निराशा का सबब है LGBTQ का यह जो फैसला आया है। आपको यहां मैं याद दिला दूं कि 2018 में सुप्रीम कोर्ट पूरी की पूरे रिश्तों के बारे में एक क्रांतिकारी कदम उठा चुका है और उसने तकरीबन दिल्ली हाई कोर्ट ने 2009 में जो समलैंगिक रिश्ते हैं उनको जिस तरह से अपराध की कैटेगरी में रखा जाता था उसे जो खारिज किया था उसे दोबारा सुप्रीम कोर्ट ने माना था। और इसके बाद यह समूह बड़े पैमाने पर सोच रहा था कि सुप्रीम कोर्ट से उसे अपने न्याय की आस बंधेगी, एक बड़ा कदम सुप्रीम कोर्ट उठा सकता है। अगर शादी नहीं तो कम से कम जो एडॉप्शन का अधिकार है, बच्चे को गोद लेने का अधिकार है, इस दिशा में सुप्रीम कोर्ट कदम बढ़ा सकता है। लेकिन जिस तरह से फैसला सामने आया है उसने एक तरफ आप देखिए कि जो धार्मिक अंधता वाले लोग हैं, धार्मिक कट्टरता वाले लोग हैं, किसी भी धर्म के लोग हों, चाहे वो हिंदू धर्म के हों, मुसलमान धर्म के हों या ईसाई धर्म, वे सारे लोग सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से बहुत खुश हैं। और वहीं दूसरी तरफ वे तमाम समूह जो समाज को आगे बढ़ता हुआ देखना चाह रहे हैं, वे गंभीर निराशा में हैं।
और जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट की जो बार एसोसिएशन है, उसके जो चेयरपर्सन है, उनका भाषण आप सुनिए तो आपको लगेगा कि उन्होंने जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के जो बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं अदीश अग्रवाल, उन्होंने जिस तरह से सरकार के साथ एक तरह से कदम ताल करते हुए और भक्तों से भी आगे बढ़ते हुए यह बयान दिया, वह सुनकर हैरानी होती है कि इस तरह के लोग न्यायपालिका में और सुप्रीम कोर्ट में न सिर्फ वकालत कर रहे हैं, बल्कि जो फंडामेंटल राइट्स का सबसे बड़ा पहरेदार है सुप्रीम कोर्ट, वहाँ पर वे मौजूद हैं।
I welcome the decision of Honorable Supreme Court in which they have not permitted the same-sex marriage. Some people try to spoil the atmosphere of Indian system, but I am happy that Supreme Court of India has accepted the version of the Government of India in which it was argued that the court has no power to give this right of same-sex marriage. It is the it is the only right of the Indian Parliament. Today it has been accepted by Honorable Supreme Court.
जब हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के फैसले की, तो एक ट्रेंड जो दिखाई देता है कि अच्छी-अच्छी बातें हैं, अच्छे-अच्छे सुझाव हैं, लेकिन फैसले, फैसले निराश करने वाले। ऐसा ही निराश करने वाला फैसला है निठारी का। निठारी में हुए बलात्कार और हत्याओं से संबंधित जो फैसला आया है इलाहाबाद हाई कोर्ट का, जिसमें जो दोनों अभियुक्त हैं उन्हें बरी कर दिया गया है और इसमें जो नौकर है वह तो आजीवन कारावास भुगतेगा, लेकिन जो मालिक है वहां का वह आजाद घूमेगा। आपको याद दिला दें, और शायद याद ही होगा कि जिस तरह से निठारी में, यानी दिल्ली से सटे नोएडा में, ये जो पूरा का पूरा कांड हुआ था, जिसमें बड़े पैमाने पर गरीबों के बच्चे गायब हुए थे, उनके शरीर के अंग मिले थे नाले में, 19 कंकाल मिले थे पांधेर के घर के भीतर से। पूरी मानवता हिल गई थी, मीडिया ने लगातार इस पर कवरेज की थी। और देखिए, जो निचली अदालत है वह फांसी की सजा देती है और इलाहाबाद हाई कोर्ट क्या कहता है।
आपकी स्क्रीन पर। वह साफ साफ शब्दों में कहता है कि सीबीआई ने, जी हाँ वही सीबीआई जो जांच एजेंसी है इसमें, उसने अपना काम ठीक ढंग से नहीं किया। उसने जो गरीब नौकर है उसे तो विलन बना दिया, लेकिन जो मालिक है उसे बचाने का रास्ता खोल दिया। और तो और, जिस तरह से इस पूरे मामले में सीबीआई ने तमाम तथ्यों को, तमाम जो जानकारियां मिली थी उनके साथ एक खिलवाड़ किया, उस पर हाई कोर्ट बोलता तो है, ऑब्जर्वेशन तो देता है, लेकिन किसी को भी जिम्मेदार नहीं ठहराता। यानी निठारी कांड, निठारी में हुए हत्या और बलात्कार के तमाम मामले आज की तारीख में गायब हैं न्याय के स्क्रीन से। इससे बड़ा हमला क्या हो सकता है गरीबों के बच्चों को न्याय की आस के साथ, क्योंकि ये तमाम बच्चे, तमाम बच्चियां, तमाम महिलाएं जिनके साथ बड़े पैमाने पर अपराध हुआ था, जिसकी ओर इशारा इलाहाबाद हाई कोर्ट का यह फैसला भी कर रहा है कि सीबीआई ने ऑर्गन ट्रेड यानी अंग का व्यापार जो करने की साजिश होती है, जो रैकेट चलता है, उस दिशा में सही ढंग से तफ्तीश नहीं की। अपराधी कौन है? निठारी में जो कांड हुआ, जो बच्चे बच्चियां महिलाएं गायब हुई, उनका जिम्मेदार कौन? एक तरफ लोकतंत्र में अदालतें हैं, दूसरी तरफ सरकार है और सरकार के कुछ अहम फैसले हैं। एक ऐसा फैसला जो बताता है कि सरकार किस तरह से किसी भी कीमत पर नहीं चाहती कि सच सामने आए। यह मामला जुड़ा हुआ है आईआईपीएस संस्थान से। आईआईपीएस यानी international institute for population sciences, इसके डायरेक्टर के एस जैन से, जिन्हें सरकार ने आनन फानन में जुलाई में सस्पेंड कर दिया। और देखिए, इनका सस्पेंशन जिस दिन वापस हुआ उसी दिन इनका इस्तीफा भी मंजूर हो गया। और इनका रिश्ता क्या था, ये क्या चीज थी जो देश और दुनिया के सामने ला रहे थे? इनका रिश्ता था सीधे-सीधे नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे से, जिसके बारे में हम अपने प्रोग्राम में चर्चा करते रहे हैं। मिस्टर जेम्स जिम्मेदार थे दुनिया के सामने यह सच लाने में कि जिस तरह का दावा केंद्र सरकार कर रही है उज्ज्वला को लेकर, यानी फ्री रसोई गैस को लेकर, जिस तरह से वह दावा कर रही है, कि कुपोषण हट रहा है, जिस तरह से वो दावा कर रही है कि ओपन डेफिकेशन यानी खुले में शौच खत्म हो रहा है, यह सब जमीन पर सरकारी एजेंसियां जो आंकड़े दे रही हैं उसके मुताबिक सही नहीं है। यही था फैमिली हेल्थ सर्वे में, जिस हेल्थ सर्वे को सरकार ने पूरी तरह से जमींदोज कर दिया और जिम्मेदारी दे दी, सजा दी मिस्टर जेम्स को कि ऐसा तथ्य कैसे सामने आया। मामला सिर्फ यही नहीं रुकता है। आप देखिए जो कैग है, कैग यानी सरकारी आंकड़ों पर ऑडिट करने वाली संस्थान, इसकी जो रिपोर्ट आई पिछले दिनों, जिस पर बहुत चर्चा हुई, हमने और आपने भी बात की, आयुष्मान परियोजना को लेकर जो घोटाला हुआ और जिसने बताया कि बड़े पैमाने पर मोदी जी जिस बात को जगह-जगह चुनावी भाषण में कह रहे हैं कि इस आयुष्मान परियोजना से लाखों लोगों को फायदा हुआ है, उनकी अपनी सरकारी संस्था कैग ने बताया कि इसमें करोड़ों का घोटाला हो रहा है, लाखों लोगों को एक ही मोबाइल नंबर से जोड़ दिया गया है, करोड़ों का फ्रॉड है। यह जिन्होंने सामने रखा उनका तबादला हो गया। और तो और द्वारका एक्सप्रेसवे में जो घोटाले की बात है उससे जुड़े हुए अधिकारियों का भी तबादला हो जाता है। यह सब कुछ ठीक उस समय हो रहा है जिस समय न्यायपालिका पूरी तरह से केंद्र सरकार जिस तरह से चाहती है कि फैसले हों, फैसलों की दिशा और दशा तय हो, तकरीबन उसके साथ कदमताल करते हुए दिखाई दे रही है। और साथ ही साथ ब्यूरोक्रेसी जो पूरी तरह से उनकी है, उसमें भी जब कुछ तथ्य, कुछ सच सामने आने लगता है तो वह भी सरकार को गवारा नहीं होता। और निश्चित तौर पर यह जो स्थिति है यह बता रही है कि लोकतंत्र के लिए जो खतरे की घंटी है वह लगातार बज रही है, बढ़ रही है और हम सब उसे देख रहे हैं। शुक्रिया।